अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से एक नया आदेश जारी किया गया जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी। मतलब अब आपके ऊपर टैक्स लगने वाला है। यहाँ पर किन चीज़ों पर और क्या आप खरीदेंगे, किस चीज़ पर आपको टैक्स देना होगा, इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे और जो भी रिलेटेड जानकारी वो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक और इम्पोर्टेंट अपडेट बताते हैं जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सऊदी के वाणिज्य मंत्रालय और पर्यवेक्षी टीम खाद्य और औषध सामान्य प्राधिकरण की तरफ से ये अपडेट दिया गया है, जहां पर कहा गया है कि सऊदी अरब के अंदर अभी अभी सोलह टन लिक्विड तेल, मतलब जो तेल होता है, इसके अलावा चौदह टन अज्ञात जो सामान है, इसके अलावा उन्यासी हजार पैकेट जीरा और प्लास्टिक बैग पंचानबे हजार और स्टिकर भी यहाँ पर काफ़ी मात्रा में पकड़े गए। मतलब ये है कि अभी एक कंपनी के ऊपर छापा मारा गया है और छापा मारने के बाद में जो कंपनी है उसको तुरंत बंद कर दिया गया है, क्योंकि ये लोग गोदाम में जाकर जो डेटा है, मतलब जो उसमें स्टिकर है, बाकी जो जानकारी है उसको हटाकर और जो एक्सपायर सामान है उसको उस पर जो है दूसरा स्टिकर लगाकर फिर मार्केट में बेचने की कोशिश कर रहे थे। तो ऐसे में इन सभी लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और बाकी जो भी इसका मालिक है उसको भी आगे कानूनी कार्रवाई के लिए बुलाया गया है। दोस्तों, अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है। सबसे पहले हम आपको अपडेट के बारे में बताते हैं। अगर आप सऊदी अरब के अंदर कोई भी ऐसा कार्य करते हो जैसे कि बिजनेस इस तरह का, तो वहां पर आपको रिटर्न फाइल करना होता है और उसमें जो है कर लागू होता है। लेकिन अगर आप सऊदी अरब में कर्मचारी हो तो नियोक्ता से जो भी आप सैलरी पाते हो, जो भी बोनस पाते हो, वहां पर आपके ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगाया जाएगा। लेकिन आपको कुछ जानकारी होना चाहिए जो ज़कात की तरफ से दिया गया है। कहा गया है कि अगर सोने की शुद्धता निन्यानवे परसेंट से कम है तो यहाँ पर आपके ऊपर जो वैट एडेड टैक्स है वो आपके ऊपर लगाया जाएगा। अगर यहाँ पर शुद्धता निन्यानवे परसेंट है तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। आगे समझाया गया है कि जो मूल्य वर्धित कर प्रणाली के तहत पंजीकरण व्यक्ति जो भी हैं, जो भी सोना बेचते हैं, उनके ऊपर पंद्रह परसेंट वैट अब लगाया जाएगा। मतलब यह है कि सोना अब काफ़ी ज़्यादा महंगा होने वाला है और आपको ध्यान रखना है अगर आप कहीं भी किसी भी जगह सोना खरीदते हो तो।